हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों को Iconic Tecno का नया एपिसोड वीडियो में स्वागत करता हूं। तो ये एपिसोड वीडियो है मेमोरी के ऊपर, मेमोरी एपिसोड नंबर फोर, जिसमें हम लोग बात करने वाले हैं एपिसोड नंबर थ्री में जो हम लोगों ने बात नहीं की था, मतलब optical memory, जिसके बारे में हम लोग इस एपिसोड में बात करने वाले हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। Episode number four powered by Iconic Techno. तो हम लोगों ने मेमोरी का पहला एपिसोड में मेमोरी के बारे में जो बेसिक इंफॉर्मेशन है उसको देखे थे। उसके बाद हम लोगों ने एपिसोड नंबर टू देखे, जहाँ पे हम लोगों ने RAM रोम के बारे में डिस्कस किए थे। इसके बाद में हम लोग एपिसोड नंबर थ्री, जहाँ पे मेनली Secondary Memory के बारे में ही था, लेकिन वहाँ पे Secondary Memory के सिर्फ हार्ड डिस्क और फ्लॉपी डिस्क के बारे में। तो उस एपिसोड में हम लोगों ने और एक बात नहीं बताई था, वो था optical memory, जिसके अंडर हम लोग CD, DVD इन सब को ले सकते हैं। तो इस वीडियो में हम लोग इसी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो पहला जो सवाल आता है, तो आखिरकार ये optical memory क्या है? तो optical memory में हम लोग जो डाटा सेव करने जाते हैं वो CD या फिर DVD में सेव होता है। आ, इस जो optical memory है इसमें जो डाटा सेव होता है वो मैग्नेटिक मेमोरी के तरह मैग्नेट से सेव नहीं होता है। यहाँ पे हम लोग एक लेज़र है, आप लोग लेज़र देखे ही होंगे, ये होता है लेज़र। तो एक लेज़र रे से उस DVD के ऊपर हम लोग अपना जो डाटा है वो सारी डाटा वहाँ पे सेव कर सकते हैं और वहाँ से इरेज भी कर सकते हैं। तो ये जो optical memory है ये तीन प्रकार के होते हैं, एक होता है CD, दूसरा DVD और तीसरा होता है Blue Ray Disk. तो पहले हम लोग बात कर लेते हैं इस CD के बारे में। तो CD का जो फुल फॉर्म है वो है कॉम्पैक्ट डिस्क। ये इन्वेंशन कब हुआ था? तो इसका इन्वेंशन 1987 में आ, हुआ था और इसको बनाया था फिलिप्स और सोनी के कोलाब्रेशन में ये CD बनाया गया था। आप लोग CD बहुत बार देखे ही होंगे, आप लोग तो CD गान चलाने के लिए इन सब काजों में पुराने ज़माने में इस CD होता, होता था, लेकिन अभी तो मेमोरी कार्ड या फिर माइक्रो एसडी कार्ड या फिर पेन ड्राइव, इन सभी चीज़ों का यूज़ होता है। तो ये जो CD है इसके बारे में मुझे ज़्यादा बोलना नहीं है, लेकिन जितना इन्फॉर्मेशन आपके लिए यूज़फुल हो उतना ही हम लोग बोल देते हैं। एक राउंड शेप का ये होता है, इसको पॉलीकार्बोनेट का एक प्लास्टिक से इसको बनाया जाता है और इसके एक साइड में आप लोग एक पतला सा एल्यूमिनियम का लेयर देख सकते हैं। अगर आप लोग लाइट अगर फेरेंगे तो वहाँ से रिफ्लेक्ट होता है, तो उसी जगह में आप लोग एल्यूमिनियम का आ, पतला सा लेयर देखें देखेंगे तो उसी एल्यूमिनियम में हम लोग हमारा जो डेटा होता है उसको सेव करके रखते हैं। और इस CD में स्क्रैच आ गया तो ये क्यों काम नहीं करते, तो इस स्क्रैच की वजह से वहाँ पे जो डेटा होता है वो तो सही रहता है, लेकिन उसके ऊपर जो कवर होता है वो थोड़ा गड़बड़ हो जाता है, थोड़ा स्क्रैच की वजह से वहाँ पे धुलना सा होता है, इसकी वजह से हम लोग डेटा रीड नहीं कर सकते। तो इसीलिए CD और DVD को एक सेफ्टी के साथ एक बॉक्स में रखा जाता है। और इसका जो कैपेसिटी होता है वो मेमोरी, मतलब इसका जो कैपेसिटी होता है वो 650 से 700 एमबी का होता है। और इसको जो लेज़र रे होता है वो इसके लिए एक ख़ास तरह के लेज़र रे यूज़ किया जाता है, जिसका जो फ्रीक्वेंसी है वो सात सौ नैनो मीटर की होता है। तो आप चलिए देख लेते हैं CD का जो तीन प्रकार के होते हैं, उस तीन प्रकार के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं है, बस इनमें थोड़ा सा ही फ़र्क है। CD का जो पहला होता है वो है CD रोम, और दूसरा आता है cdr, और तीसरा आता है C D R W. C D ROM, इस रोम शब्द से आप लोग ज़रूर पहचान चुके हैं कि इसका खासियत क्या है। अगर आप लोग रोम के बारे में नहीं जानते हैं तो ऊपर आई के बटन पे आप लोगों को रोम के बारे में जो डिटेल्स वीडियो है वो मिल जाएगा। तो इस CD रोम में ये होता है, इसमें आप लोग कुछ लिख भी नहीं सकते हैं और कुछ इरेज भी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि रोम का खासियत होता है वो वहाँ पे सब कुछ पहले से ही सेव रहता है, तो इसमें भी वही होता है। तो इस CD रोम किस काम में लगाई जाता है, तो इसको आप लोग जो मूवी देखते हैं या फिर कोई गान चलाते हैं जिस CD में, उस CD को हम लोग CD रोम बोलते हैं, क्योंकि वहाँ पे जो डाटा सेव रहता है वो पहले से ही स्टोर्ड होता है, उसको आप लोग इरेज भी नहीं कर सकते और उसको रीराइट भी नहीं कर सकते। इसके बाद में आता है C D R. C D R का खासियत है, इसको आप लोग तो रीड कर सकते हैं और इसमें आप लोग लिख भी सकते हैं, लेकिन इसको इरेज नहीं कर सकते।
और cdrw में तो cdrw में आप सब कुछ आप फ्री हैंडली कर सकते हैं, जैसे कि आप लोग हार्ड डिस्क में या फिर पेन ड्राइव में आप लोग करते हैं, रीड कर सकते हैं या फिर वहाँ पे कोई डाटा स्टोर कर सकते हैं, डाटा इरेज भी कर सकते हैं। तो तो दोस्तों आप सभी लोगों ने अभी अभी CD के बारे में जाना है। इसके बाद में हम जो जानने वाले हैं उसको ना बोलते हैं हम लोग DVD. अब लोग बहुत DVD नाम तो सुने ही होंगे। तो ये DVD का आखिर में फुल फॉर्म क्या है, तो इसका फुल फॉर्म होता है डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क, जिसको हम लोग शॉर्टकट में DVD बोलते हैं। तो ये DVD के अगर हम लोग इसका स्ट्रक्चर के बारे में बोलने जाएं तो इसको CD के तरह ही दिखता है और इसमें जो भी सारा चीज़ लगाया गया है वो CD का ही जो चीज़ लगाया जाता है वो यहाँ पर भी लगाया गया है, सिर्फ यहाँ पे कुछ डिफरेंस है। तो इसमें हम लोग फोर पॉइंट सेवन जी बी से सत्रह जी बी तक डाटा स्टोर कर सकते हैं। दूसरी तरफ हमारा जो CD होता था वो 650 से 700 मेगाबाइट का मतलब एम बी तक डाटा संभाल सकता था, जो कि एक बहुत बड़ा चेंज है DVD में। दोस्तों अभी अभी हम लोगों ने जाना है CD के बारे में और DVD के बारे में, इन दोनों के बारे में आप हम लोग जान चुके हैं। तो अब हम लोग को जाना चाहिए इसका तीसरे भाग में, जो कि है Blue Ray Disk. तो चलिए इस Blue Ray Disk को अच्छे से समझते हैं। ये जो Blue Ray Disk बनाया गया था इसको आखिर पेन ड्राइव और हार्ड डिस्क सबके लिए बनाया गया था इस Blue Ray Disk को। तो ये Blue Ray Disk में आप लोग कोई एच डी क्वालिटी का वीडियो या फिर प्ले स्टेशन या फिर कोई भी और गेम्स सॉफ्टवेयर इन सभी को इसमें स्टोर कर सकते हैं। तो आखिरकार इसका जो मेमोरी का जो साइज है वो बहुत ही बड़ा है, वो एक पेन ड्राइव की तरह ही होता है। आ, इस Blue Ray Disk को तैयार करने के लिए इसमें बहुत सारा लेयर रहता है। तो इसमें हर एक लेयर में ये 25 जीबी तक डेटा को स्टोर करके रख सकता है और जिस डिस्क में जितना ज़्यादा लेयर होगा उसमें उतना ज़्यादा ही डेटा स्टोरेज होगा। जैसा कि अगर आपके Blue Ray Disk में दो लेयर है तो वहाँ पे एक लेयर के लिए 25 और, और एक लेयर के लिए 25, तो कितना हुआ पचास जीबी तक वो डेटा अपने पास संभाल के रख सकता है, जो कि बहुत ही बड़ा अमाउंट है। आ, हम लोग DVD में देखे थे वहाँ पे 4.7 जीबी तक डेटा संभाल सकता था, उससे भी बहुत ज़्यादा आगे ये आता है। मतलब इसमें अगर दो लेयर रहेगा था तो ये उस डिस्क के तुलना में 10 गुन ज़्यादा डेटा वो अपने पास रख सकता है, जो कि बहुत बड़ा अमाउंट होता है। आप लोग समझ ही रहे होंगे।
अभी के दुनिया में 100 जीबी या फिर 200 जीबी तक का Blue Ray Disk आता है, जो कि बहुत ही अच्छा ही हुआ। और इसको चलाने के लिए कोई अलग से सॉफ्टवेयर नहीं लगता है। ये एक लेज़र रे की तरह ही काम करता है, जैसा कि DVD में होता था। DVD में जो लेज़र यूज़ किया गया था, DVD और CD, उन दोनों का लेज़र का फ्रीक्वेंसी या फिर लेज़र लाइट सब कुछ सेम ही था। वहाँ पे रेड कलर का लाइट लगाया जाता था, लेज़र लाइट, और उसका जो फ्रीक्वेंसी होता था वो 650 नैनोमीटर का होता था। और अगर हम लोग इस Blue Ray Disk को देखने जाएं तो इसमें आप लोगों को 405 नैनोमीटर का फ्रीक्वेंसी वाला लेज़र लाइट लगेगा। और आखिरकार आप लोगों को ये तो समझ में आ चुका होगा, Blue Ray Disk नॉर्मल की तरह ही DVD और CD की तरह ही दिखते हैं, इसका साइज कोई भी अदला बदली नहीं होता है। तो ये जो Blue Ray Disk है इसका आखिरकार नाम Blue Ray Disk क्यों रखा गया, कोई और भी तो नाम हो सकता था। तो इसके लॉजिक सिंपल सा है, ये Blue Ray Disk normal laser light की तरह नहीं है, इसका फ्रीक्वेंसी अलग होता है और इसका कलर भी अलग होता है। DVD में रेड कलर का लेज़र लाइट यूज़ किया जाता था, लेकिन इस Blue Ray Disk मतलब इस डिस्क के लिए ब्लू और पर्पल कलर का लेज़र लाइट यूज़ किया जाता है। तो ये अलग सा एक लेज़र लाइट है, तो इसीलिए इसका नाम Blue Ray Disk रखा गया। तो I hope आप सब लोग ये Blue Ray Disk CD और DVD के बारे में फुल डिटेल वीडियो में जान चुके हैं। तो अगर आप लोग इस वीडियो को समझ चुके हैं तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इस चैनल को शेयर कर दीजिए, ताकि मेरा नेटवर्क और भी बड़ा हो जाए और मैं और भी अच्छा कंटेंट लेकर आ सकूं। इसके बाद में जो एपिसोड आएगा उसमें हम लोग कैश मेमोरी और फ्लैश मेमोरी के बारे में बात करेंगे, जो कि बहुत ही छोटा टॉपिक है। तो चलिए आज के लिए बस यहाँ पर ही रखते हैं, मिलेंगे अगले वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद।